प्रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाई लेटेस खबरे सबसे पहले सहित अन्य उतरी राज्यों में मध्यम गती के चक्रवाती तूफान की दस्क तक के बाद शुकरवार को इन इलाकों में आंधी तूफान की आशंका जताई है पस्चिमी विक्षोब के चलते पंजाब से एमपी तक चलेंगी तेज हवाएं चलेगी विभागने मौसम की मौजूदा परिस्थती के मताबिक हरियाना और आसपास के इलाके और उत्तर दक्षिन में पंजाब से लेकर मध्या प्रदेश के निचले इलाकों के तेज चक्रवाती हवाओं के दायरे में आने की आशंका जताई है दिल्ली के सुबह रही गर्म, तेज हवा और बारिश की संभावना नई दिल्ली, राष्ट्री राजदानी दिल्ली में शुक्रवार की सुबह बहद गर्म और नमी वाली रही देश दिल्ली का तापमान 32 डिग्री सेल्सियस दर्ज इस मौसम के सामाने तापमान से 4 डिग्री सेलसियस अधिक देश मौसम विभागने शुक्रवार शाम में दिल्ली एन्सियार समेत आसपास तेज हवा और बारिश की संभावना जताई है देश सुबह 8 बज कर 30 मिनट बजे आर्धृता कस्तर 56 दी दर्ज देश राजदानी में गुरुवार को अधिकतम तापमान 41.4 डे से और न्यूनतम 29.2 डिग्री सेलसियस दर्ज हुआ यहां अलर जारी अगले 24 घंटों तक जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, अरियाना, चंडीगड, दिल्ली और पस्चमी यूपी में तेज और आंधी के स्पीड 50-70 किमी प्रती घंटे के बीच हो सकती है, देश उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के कुछ इलाकों में तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती, देश इसके मद्दे नजर विभागने स्थानिय प्रशासन को आप दसम्बंधी तैयारियां रखने क अलर जारी किया है देश पस्चिमी विक्षोब का असर पूर्वी और पूर्वोत्तर राज्यों में भी रहने का अनुमान देश बिहार, पस्चिम बंगाल, सिक्किम, मेगाल, नागालैंड, मनिपूर, मिजोराम, त्रिपुरा, तर्टिय और भीत्री करनाटक, व केरल के कुछ इलाकों में आन्दी तुफान की आशंकाव देश तमिलनाडू, दक्षनी करनाटक के भीत्री इलाकों और केरल के कुछ भागों में भारी बारिश हो सकती है विदर्ब समेत कुछ इलाकों में गर्मी तो उत्तर भारत में गिरेगा पाराद देश मौसम विभागने विदर्ब के कुछ इलाकों में गर्मी का तेज असर शुकरवार को भी बने रहने की आशंकाव देश उत्तर भारत के लगभग सभी इलाकों में तापमान की गिराव के मद्दे नजर गर्मी का असर कम रहने की संभावना दैश विभाग में मौझूद अपस्चिमी विक्षोब के कारण उत्तर और पूर्वत्तर भारत के तमाम इलाकों में आंदी और तेज हवाओं का दौर जारी रहेगा दैश मौसम में बदलाव के बावजूद राजस्थ गुजरात, एमपी, भीत्री महराष्ट और तेलंगाना, रायलसीमा और भीत्री उरिसा के कुछ इलाकों में पड़ेगी गर्मी दैश राजस्थान, गुजरात, एमपी, भीत्री महराष्ट और तेलंगाना, रायलसीमा और भीत्री उरिसा में 24 घंटों तक अधिक्तम देश लखनव में तेज बारिश होने से लोगों को गर्मीवा उमस से राहत मिली है देश उप्र मौसम विभा के निदेशक जेपी गुपता के अनुसार दिन में बारिश होने की उमीद है देश पूरे सब्ताब तक आंशिक और पर बदली चाही रहेगी इन जिलों में आंधी की संभावना देश उप्र में उनाव, कनोज, फरोखाबाद, वारानसी, गोरकपूर, बलिया, गाजीपूर, मू, देवरिया, महराज गमनज, बलरामपूर, शावस्ती, लखीमपूर खीरी, पीली भीत, रामपूर, मुरादाबाद और बिजन और सहित कई जिलों में आंधी आने की संभावना देश चितवनी के जरिये लोगों को सतर्क रहने की सलहा दी गई, देश पूरे सब्ताब तक हलकी बारिश और बादलों का असर बना रहेगा, देश 8 से 12 जून तक प्रदेश भर के सभी जिलों में बादल चाहे रहेंगे, देश अन्यूनतम तापमान 19 डिसे, अधिक्तम 30 डिसे रहने का अनुमान देश बना रसका अन्यूनतम तापमान 20 डिगरी, कानपूर का 23 डिगरी, इलाहबाद का 25 डिगरी, गोरकपूर का 24 डिगरी और ज्हासी का 25 डिसे दर्ज, मत्र में गर्मी और उमस बरकरार, कई हिस्सों में बहुत चारे पड़ी, जिससे तापमान में आंशिक गिरावट दर्ज की गई है